नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके सामने फिर अवेलेबल हैं। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम फिर आपके सामने लेखपाल से ग्राम विकास एवं समाज के कुछ और जीके लेके आए हैं। लगभग हमने सौ जनरल क्वेश्चंस के इसके वादा किया है कि आपको पहुंचाएंगे, आप तक पहुंचाएंगे। तो उससे रिलेटेड कुछ और जीके जो सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन हैं ग्राम समाज में विकास के, उसको उसको लेकर हम आज आपके सामने आए हैं, जो कि लेखपाल के एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो रेगुलर वीडियो को देखते रहें। अगर आप इसको देखते हैं तो जब भी आप एग्ज़ाम के टाइम में अगर आप सेवेंटी परसेंट भी अपने आंसर को लेकर कंफर्म है तो ये आपकी बहुत हेल्प करेगा। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो इस वीडियो का स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आपको इससे काफ़ी मदद मिले। अगर आपको हमारा वीडियो लाइक अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इसे शेयर करें। अगर आपकी कोई कमेंट हो, कोई सुझाव हो तो हमें हमारे कम, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहला क्वेश्चन हम देखते हैं। सब, सबसे पहला क्वेश्चन हमारा क्या है कि ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम जो कि 1970 में, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि 1970 में शुरू हुआ था, ठीक है, को किसने शुरू किया था? तो इसको शुरू किया था राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड ने, ठीक है, इसे शुरू किया था राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड ने। दूसरा क्वेश्चन हमारा क्या है कि किसी गांव के भूखंडों को एक विशिष्ट क्रमांक में से दर्शाने वाला मानचित्र कहलाता है, ठीक है, किसी गांव के भूखंडों को एक विशिष्ट क्रमांक से दर्शाने वाला मानचित्र क्या कहलाता है? हमारा खसरा कहलाता है, ठीक है, जो मानचित्रों को दर्शाता है एक विशिष्ट क्रमांक में। तीसरा क्या है हमारा, किन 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 उपकरणों का प्रयोग भूमापन के लिए किया जाता है? तो जिनका जिनका किया जाता है वो क्या है? जरीब है, ठीक है, कंपास है और थियोडोलाइट है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है कि शाहजहानी जरीब की कुल लंबाई कितनी होती है? तो शाहजहानी जरीब की कुल लंबाई हमारी कितनी होती है? एक सौ पैंसठ फीट, ठीक है। कितने फीट है? ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं हर बार के रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है। कितनी होती है? एक सौ पैंसठ फीट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि मीट्रिक जरीब में कणियों की संख्या कितनी होती है? तो मीट्रिक जरीब में कणियों की संख्या कितनी होती है? सौ होती है। तो आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छः हमारा क्या है, देखिए कि शुष्क शुष्क खेती में, ठीक है, शुष्क खेती में वार्षिक वर्षा कितने सेमी से कम पाई जाती है? तो ये पचास सेमी से कम पाई जाती है, ठीक है। शुष्क खेती में वार्षिक वर्षा कितने सेमी से कम पाई जाती है? तो इसे हम क्या कहेंगे? पचास। इसका आंसर जो होगा वो क्या है? पचास सेमी से कम पाई जाती है। तथा सातवां क्वेश्चन हमारा क्या है, वृक्षों तथा झाड़ियों की कृषि जिनमें उनका संरक्षण तथा संवर्धन होता है कहलाता है। वृक्षों तथा झाड़ियों की कृषि जिनमें उनका संरक्षण तथा संवर्धन होता है कहलाता है, उसको हम कहते हैं आर्बोरिकल्चर, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं? आर्बोरिकल्चर कहते हैं। कृषि में युग्म पैदावार का आशय क्या उगाने से है? कृषि में युग्म पैदा मतलब जोड़ा, इस चीज़ से आप इसका शॉर्ट ट्रिक भी समझ सकते हैं कि युग्म पैदावार मतलब जोड़ा, युग्म मतलब क्या होता है? जोड़ा का आशय क्या होता है? तो एक ही साथ दो फसल, एक ही साथ दो फसल जब हम उगाते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? युग्म पैदावार कहते हैं। ये क्वेश्चन भी आया था। पादपालय मतलब पाइथोदौरान एक सुविधा है जो कि नियंत्रित परिस्थितियों में पौधे उगाने के लिए की जाती है। नियंत्रित परिस्थितियों में पौधे उगाने के लिए कौन सी सुविधा दी जाती है? तो उसे हम कहेंगे पादपालय या पाइथोथोरान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है क्वेश्चन नंबर दस कि भारत अपनी दलहन खपत का लगभग कितना प्रतिशत भाग उत्पादित कर लेता है? तो भारत अपनी दलहन खपत का जितना प्रतिशत उत्पादित करता है वो कितना है? पचपन प्रतिशत, यानी भारत पचपन प्रतिशत अपनी दलहन खपत का भाग उत्पादित कर लेता है। नेक्स्ट हमारा देखिए क्या है कि गोकुल ग्राम योजना किस राज्य से संबंधित है? तो गोकुल ग्राम योजना हमारे गुजरात से, जो राज्य से संबंधित है वो गुजरात है। कुफरी, इससे पहले वाले वीडियो में आपने देखा होगा कुफरी आपके आ, के बारे में हमने बताया था। फिर देखिए इसमें रिपीटेड है कि कुफरी फल की किस्म है आलू की। कुफरी फल आलू के की किस्म है। कुफरी फसल की किस्म है आलू। तो कुफरी फसल की किस्म क्या है? आलू की जो किस्म होगी वो क्या होगी? कुफरी फसल होगी। तेरहवां हमारा क्वेश्चन क्या है? रोजमर्रा के इस्तेमाल में लाए जाने वाले निम्न में से कौन पौधों का फल भाग है? ठीक है, रोजमर्रा के इस्तेमाल में लाए जाने वाले निम्न में से कौन से पौधे के निम्न भाग हैं? तो इसमें चार ऑप्शन है, इसमें से सही ऑप्शन हमारा क्या होगा? सौंफ। सौंफ हमारा क्या है? रोजमर्रा के इस्तेमाल में लाए जाने वाले, ठीक है, पौधे का निम्न फल भाग है। ठीक है, चौदहवां क्या है? सामूहिक कृषि का प्रचलन सर्वप्रथम किस देश में शुरू हुआ? तो सर्व सर्व सामूहिक कृषि का प्रचलन सर्वप्रथम जिस देश में शुरू हुआ वो क्या था हमारा? पूर्व सोवियत संघ। ठीक है, पूर्व सोवियत संघ से हमारा सामूहिक कृषि का प्रचलन सर्वप्रथम शुरू हुआ। ठीक है, दूसर क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से है? तो दूसर क्रांति का संबंध हमारे जिस क्षेत्र से उसे हम क्या कहेंगे? उर्वरक। उर्वरक जो कि है दूसर क्रांति के संबंधित क्षेत्र है। क्रांति से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं, जैसे हरित क्रांति हो गई, भूरी क्रांति हो गई, उससे रिलेटेड हमने वीडियो डाल रखा है ऑलरेडी, अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। ठीक है, उससे संबंधित और उत्पादन के लिए जो क्रांति की गई है वो सारे हमने एक वीडियो अपलोड किया लगभग दो मिनट का, तो आप उसको बिल्कुल देख सकते हैं। उसमें लगभग सारी क्रांतियों के बारे में आपको बताया गया, उससे बाहर से वो नहीं ही आएगा। नेक्स्ट हमारा देखिए क्या है, नेक्स्ट हमारा क्या है कि बी बी एम व्यास समिति किससे संबंधित है? तो बी एस व्यास संबंधित जो संबंधित कृषि एवं ग्रामीण साख के विस्तार से। ठीक है, कृषि एवं ग्रामीण साख के विस्तार से हमारी बी एम व्यास समिति संबंधित। ये क्वेश्चन सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं जो कि आपके पिछले पेपर्स में पूछे गए थे। और सत्रहवां हमारा क्या है, समोच्च कृषि किन क्षेत्रों में अपनाई जाती है? तो समोच्च कृषि अपर्दन प्रभावित पहाड़ी क्षेत्र से। ठीक है, अपर्दन प्रभावित पहाड़ी क्षेत्रों से हमारी कौन सी कृषि अपनाई जाती है? तो वो है समोच्च कृषि। ठीक है, अठारहवां हमारा क्वेश्चन क्या है, अधिक उपज प्रजाति कार्यक्रम किस वर्ष में प्रारंभ किया? कि इससे पहले वाले वीडियो में भी हमने ये चीज़ बताई थी कि अधिक उपज प्रजाति कार्यक्रम किस वर्ष में प्रारंभ किया था, उन्नीस सौ पैंसठ से छाछठ ईस्वी में। इससे पहले वाले वीडियो में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए क्वेश्चन सारे रिपीटेड ही मिलेंगे आपको, तो अगर आप इसे ध्यान से देखते हैं तो जब भी आपका एग्जाम होगा आपको तुरंत माइंड में ये ऑटोमेटिक आ जाएगा। भारत भारतवर्ष में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना, तो ध्यान रखिएगा भारतवर्ष में प्रथम कृषि विद्यालय की स्थापना हुई थी पंतनगर में। ठीक है, पंतनगर में भारतवर्ष का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय का स्थापना हुआ था। Central arid zone research institute कहाँ पर स्थित है? तो central arid zone research institute हमारे जोधपुर में स्थित है।
ठीक है, नेक्स्ट और लास्ट पेज पे हम आ चुके हैं दोस्तों, जिसमें हमारा लगभग 25 क्वेश्चन आज भी कंप्लीट हो जाएंगे। तो इसमें देखिए क्या है, सघन कृषि जिला कार्यालय का कब शुरू हुआ, ये भी लगभग शायद हमने पहले वीडियो में डिस्कस किया था। तो ये 1960 में सघन कृषि जिला कार्यालय, सघन कृषि जिला कार्यक्रम कार्यक्रम शुरू किया गया था। ठीक है, बाईसवां क्वेश्चन हमारा क्या है, भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय किसान उपयोग, सॉरी भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन कब हुआ था? तो भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन नवंबर 2004 में हुआ था। ठीक है, नवंबर 2004 में भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन हुआ था। देसी नागपुरी एम्पदर तथा लड्डू किस फल की किस्में हैं? तो ये संतरा, जो फल हमारा संतरा है, देसी नागपुरी एम्पदर तथा लड्डू संतरा के फल की किस्में हैं। भारत में सामान्यतः खेती की कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार पूछा जाता है। तो भारत में सामान्यतः मिश्रित खेती अपनाई जाती है। ठीक है, भारत में सामान्यतः जो खेती अपनाई जाती है उसे हम उस पद्धति को क्या कहते हैं? मिश्रित खेती कर देते हैं। ड्रिप सिंचाई पद्धति का जन्म स्थान कहाँ माना जाता है? तो डीप डीप सिंचाई पद्धति का जन्म स्थान इसराइल में माना जाता है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक करें इसे। अगर आप इसे 10%, 20% या 1% भी सीखते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, इसे अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको भी मदद मिल सके। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसी तरह अपना प्यार बनाए रखें। Thank you so much, आपका दिन शुभ हो।